Hello everyone, my name is Gitu और आज मैं बना रही हूँ मखानी पनीर। तो ये makhani palak paneer जो है ये बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने गैस ऑन कर दी है और अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच तेल। ज़्यादा नहीं डालेंगे हम इसमें ऑयल, और बहुत कम ही डालेंगे, सिर्फ एक चम्मच के बराबर ही। और अब इसको गर्म होने देते हैं। तो अब ये तेल गर्म हो गया है और अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच जीरा। और अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी राई। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी नौ से दस लगभग लहसुन की कलियाँ। इसको मिक्स कर लेंगे। अब मैं डालूँगी इसमें कुछ अदरक के पीसेस और दो आ, मैंने ग्रीन चिल्ली ली है, वो भी डाल दूँगी इसके अंदर। और थोड़ा सा फ्राई होने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी, मैंने इसमें लिए हैं लगभग तीन बड़े प्याज। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अब ये थोड़ा सा कुक हो गए हैं ऑनियन और देख रहे हैं आप थोड़ा सा कलर आ गया है इसके अंदर। अब मैं इस स्टेज पर इसमें डालूँगी तीन ही टमाटर मैंने यूज़ किए हैं, वो इसके अंदर डालूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और इस सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी आठ से नौ या लगभग दस काजू। मतलब जितनी आपकी, आपको अपनी ग्रेवी बनानी है आप उसके हिसाब से इसमें काजू डालिएगा। मैंने ये चार से पाँच लोगों के लिए बनाई है तो उस हिसाब से यूज़ किया है। और अब इसको पकाएंगे ढक के दो तीन मिनट। ये देखिए अब टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं तो अब इसको गैस बंद कर दूंगी और ठंडा करके मिक्सी में पीस लेंगे। तो मैंने सेम ही पैन यूज़ किया है। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे ज़्यादा नहीं, बस वही थोड़ा सा। और इसको गर्म होने देंगे। इसको चेक करेंगे एकदम ये अच्छे से थोड़ा सा बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं हो, थोड़ा सा गर्म हो जाए बस, क्योंकि हमें इसमें मसाले डालने हैं तो ज़्यादा गर्म तेल नहीं चाहिए। तो अब ये गर्म हो गया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। और अब इसमें डालूँगी मैं एक चम्मच धनिया पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी जो मैंने पेस्ट बनाया था सारे मसालों का, वो इसके अंदर डाल दूँगी। और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देख रहे हैं आप कितना ग्रेवी का कलर कितना अच्छा आ रहा है इसमें। ये कश्मीरी लाल मिर्च भी आप भी यूज़ कीजिएगा तो उससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। तो अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक। इसको भी मिक्स कर देंगे। और अब मैं इसको पकाऊँगी ढक के दो मिनट के लिए। ज़्यादा नहीं पकाना क्योंकि हमारे जो सारे चीज़ें थी वो पकी हुई थी तो ज़्यादा नहीं पकाना है। तो ये देखिए दो मिनट बाद आप देख रहे हैं अच्छे से ये मसाला पक गया है। इसको अच्छे से एक बार और मिक्स कर लेती हूँ मैं। तो अब मैं इसमें डालूँगी पालक का पेस्ट। ये जो पालक का पेस्ट है मैंने आ, पानी को बॉईल करके गैस बंद करके फिर दो मिनट के लिए पालक को उसमें डाला है और ठंडे पानी से उसको क्लीन कर लिया है। बस इससे ज़्यादा नहीं डालना है और उसका पेस्ट बना लेना है, वरना हमारे पालक का जो ग्रीन कलर है वो चला जाता है, तो हमें ग्रीन ही चाहिए। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये जो हम पालक पनीर बनाते हैं उससे थोड़ा सा अलग है, ये मखानी पालक पनीर है क्योंकि, तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अब इसको मैं एक से डेढ़ मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। तो एक से डेढ़ मिनट हो गए, आप देख रहे हैं ग्रेवी अच्छे से बबल्स आ रहे हैं और वो अच्छे से पक चुकी है। तो अब मैं इसके अंदर जो हमने पनीर लिया है उसको डालूंगी। और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब मैं इसको ढक के वही डेढ़ से दो मिनट तक पकाऊंगी। तो ये देखिए डेढ़ से दो मिनट हो गए हैं और आप देख रहे हैं एक अच्छा सा एक कलर आ गया है और ये अच्छे से कुक हो गया है। अब मैं गैस को कर देती हूँ ऑफ़ और इसको सर्व करते हैं। तो ये देखिए हमारी सब्जी हो गई है बिल्कुल तैयार। तो अब मैं इस पर थोड़ी सी क्रीम यूज़ करूँगी, बहुत थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं। ये देखिए इस तरीके से। और थोड़ा सा मैंने कद्दूकस करके पनीर रखा था, उसको भी इसके ऊपर डालूँगी, बहुत थोड़ा, ज़्यादा नहीं। तो ये लीजिए हमारी मखनी पालक पनीर रेडी है। I hope कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.